दोस्तों भारत में उस्तों कभी खत्म नहीं होते और जन्वरी वे महीना है जब संस्कृती उत्सवों और कारक्यों में चिरिस्था उत्सा देखा जाता है यहां ढेर सारे पारम, परिक, तिवहार, संगीत और न्यत्य उत्सव, परेड और बहुत कुछ है जिसका आप निश्ची तूप से हिस्सा बनना चाहेंगे यहां साल के पहले महीने में पेश किये जाने वाले सबसे अच्छे तिवहार और कारक्यम है सबसे पहले है कच्छ कारड कच्छ कारड या रड उत्सव कच्छ के सांदर सफे नमक रेगिस्तान में तीन महीने तक चलने वाला उत्सव है आविश्वस्नी लोक नित्यों, संगीत, हस्त सिल्पिष्टालों, साहरसी खेलों और स्वादिष्ट भोजन के साथ यह तिवहार छेत्र की सुन्दर विरासत और संस्कृति को प्रदर्शित करता है परियोटों को ठहराने के लिए रेगी स्थान के विशाल खुलेपन में सैकडो लगजरी तंबू फैले हुए हैं अब जानते हैं कि ये कब तिवहार मनाय जाता है 26 अक्टूबर 2023 से 20 फरवरी 2024 तक ये तिवहार चलेगा पूर्डिमा की राते इस स्थान पर जाने के लिए सबसे अच्छे दिन हैं क्योंकि आपको सफेद नमक पर चमकता हुआ चन्रमा देखने को मिलता है ये तिवहार कच्छ कारण धोर्णों गुजरात में मनाया जाता है दूसर तिवहार की बात करते हैं जो है अंतराश्टी पतंग बाजी महोस्व दोस्तों इस तिवहार पर सुर्योदे से सुर्यास्ट तक उरती लाखु पतंगों के साथ आकास को जीवन्त और रंगिन होते देखना बहद आनन दायक होता है दुनिया भर से पतंग उड़ाने वाले मकर संक्रांती उस्सों के हिस्से के रूप में उस्सों में सामिल होते हैं पतंग उड़ाने के अलावा अन्य आकर सक कार्क्यम भी होते हैं जैसे हवाई कला बाजियां, पतंग बनाने की कारी सालाएं, पतंग पेंटिंग प्रतियोगिता और भी बहुत कुछ यह परिवार अनुकूल तिवहार जीवन और प्रजनन छमता का जस्न मनाता है दोस्तों यह तिवहार 14 जन्वरी से 15 जन्वरी तक चलता है यह तिवहार साबर मती रिवर फ्रंट आसरम रोड एहमदाबाद गुजरात में मनाया जाता है अब तीसर तिवहार की बात करते हैं जो है जैपूर लिटरेचर फेस्टिवल साहिति से प्रेम प्रिसिद लेखो को और वक्ताओं से मिलने और साहिति का जस्म मनाने के लिए जैपूर साहिति महोतसों में भाग लेना सुनिशीट करें जैपूर लिटरेचर फेस्टिवल का पर्मार संसकरर विज्ञान और भविसी के बारे में होगा अग्रिडी लेखोकों की सूची में जेफरी, आर्चर, यान, मार्टिले, आद्रे, एक यामन और कोलेशन वाइट हेड सामिल हैं कलाकारों की विस्ति स्रेंखला और कारकन का सिडूल उनकी वेबसाइट पर सूची बद्ध है यह तिवहार एक फर्वरी से 5 फर्वरी 2024 तक मनाया जाएगा यह होटल कलार्स आमेर जयपुर राजिस्थान में मनाया जाएगा चौथा तिवहार है बीका नेर उट महोसव वह स्थान है जहां आप उटों को चमकीले रंग बिरंगे परिधानों में उट डोड सौंदर पृत्यों गिताओं और उट नति में भाग लेते देखेंगे यह तिवहार रेगी स्थानी जानवरों का जस्न मनाता है और कैसे उटों को नचाते वी देखना एक ऐसा द्रस्य है जिसे आप मिश नहीं करना चाहेंगे यह उत्साव आतिस बाजी सो राजिस्थान लोग कलाकारों के मनो रंजन प्रदर्शन के साथ समाप्त होगा यह तिवहार 13 जन्वरी से 15 जन्वरी 2024 तक मनाया जाएगा यह बीका नेर राजिस्थान में मनाया जाएगा पांचमा तिवहार है लोडी दोस्तों लोडी का हरसो लास पूर्ण तिवहार हसल की मौसमी की सुरात का उस्सव है मुख्यरूप से पंजाब और उत्तर भारत के अनी हिस्थों में सीख और हिंदू समुदायों दोरा मनाया जाने वाले इस तिवहार में पवित्र अलाव जलाना उसे खाना खिलाना प्रातना करना और नितिप्रदर्शन सामिल है आग सर्द्यों के बीतने लंबी रातों का संकेत देती हैं और गर्मियों लंबे दिनों का स्वागत करती हैं यह तिवहार 13 जन्वरी को मनाया जाएगा पंजाब और उत्री भारत के कुछ अन्नी हिस्थों में यह तिवहार मनाया जाता है चटा तिवहार मंत्रा संगीत समारो सभी भरते और प्रिसिद्द कलाकर्व के लिए एक मंच मंत्रा संगीत महोसो भारत में सबसे बड़ा वार्शिक सांस्कृतिक संगीत कार्गरम है यह पारंप्रिक नेतलिद दच्षिड भारती का नाटक संगीत और अन्नी कलाओं को भी प्रदर्शित करता है एक महिने तक चलने वाले इस उस्सों के दौरान पूरे चिन्नई में एक हजार से अधिक प्रदर्शन होते हैं इसके अलावा संगीत से संबंदित कई सेमिनार प्रदर्शन और चर्चा भी होती है यहतिभार मद्ध दिसंबर से मद्ध जन्वरी तक म मिलनाड में मनाया जाएगा सात्मा है गरतंत्र दिवस भारत के सम्विधान का सम्मान करने के लिए मनाया जाने वाला गरतंत्र दिवस एक राश्टी तिवहर है जिसमें भारती सेना के तिन डिवीजनों का प्रदर्शन करने वाली एक सांदार परेट सामिल होती है हल सेना, नौ सेना और वायू सेना वर्स सत्तर वें गर्तंत्र दीवस और महात्मा गांधी के 150 में जल्म दिन के रूप में गिना जाएगा इसलिए इस वर्स मुक्याति थी दच्छिर अफरिका के राष्टपती माटा मेला सिरिल राम फोसा होंगे क्योंकि गांधी का देश से गहरा संबंध है यह तिवार 26 जनरी 2024 को मनाया जाएगा जो की नई दिल्ली में मनाया जाएगा दोस्तों आठवा तिवार है पुंगल पुंगल प्रकिती को धन्यवाद देने के लिए दच्छिर में मनाया जाने वाला एक फसल उस्सव है पुंगल पकवान पकाना रंगोली बनाना नेत्य करना और परिवारों के साथ मिलना जुलना इस तिवार के कुछ मुखी आकर सड़ है मुखी रूप से तमिलनाड में मनाया जाने वाला पुंगल प्यार और खुशी के बारे में है यह तिवार 15 जन्वरी 2014 से 18 जन्वरी 2014 तक मनाया जाएगा जैए दर्षिट भारत का पर्व है तो दोस्तों आपके वीडियो में बस इतना ही आपको यह वीडियो कैसा लगए कमेंट करके बताएं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो आपको आसाने से मिलते रहें अब मिलते हैं अपने नए वीडियो में तब तक के लिए जैमाता दी